Hello everyone, good morning, welcome back to my channel easy life with Varsha. तो मैं हूँ अपने घर के बैकयार्ड में और यहाँ पे मैंने कुछ गार्डनिंग की है, कुछ प्लांट्स हैं और आज के होम रेमेडी मैं यहीं से शेयर करने वाली हूँ। तो ये देखिए, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़े थोड़े से प्लांटिंग की है मैंने। और ये है हमारी होम रेमेडी जो आज होने वाली है, जिसके बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो एलोवेरा बहुत हेल्दी होता है आपके स्किन के लिए, आपको पता है बहुत अच्छा होता है। अगर आप डेली एलोवेरा आपके फेस पे रब करते हैं तो आपकी स्किन ग्लोइंग हो जाती है, पोर्स मिनिमाइज हो जाते हैं और काफ़ी Glossy skin, अगर ग्लॉसी स्किन पाना चाहते हैं तो आप एलोवेरा का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं आज कुछ अलग बताने वाली मेरे किचन में और मेरे हाथ में है ये एलोवेरा। अभी मैं आपको बताऊंगी कि इसका करना क्या है। आपको लेना है एलोवेरा, इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है और साफ़ करने के बाद इस तरीके से ये देखिए इसका सारा जेल बाहर आ जाएगा। और सिंपली इसमें क्या करना है आपको, आपको लेना है थोड़ी सी हल्दी इस तरीके से, बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो चुटकी। और उसके बाद इसको आपको इस तरीके से फेस पे रब करना है। तब तक रब करना है जब तक आपके एलोवेरा का जेल जो है वो पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो जाता है। अगर हल्दी जो होती है इसमें होते हैं एंटीबैक्टीरियल गुण, ये आपकी स्किन में, मतलब अगर आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा पिंपल्स आते हैं, पिंपल्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आप ये रेमेडी रोज़ ट्राई कर सकते हैं। सुबह नहाने से पहले एक बार आप देखेंगे कि आपके फेस पे pimple आना बंद हो जाएंगे, साथ ही साथ स्किन में जो दाग धब्बे हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। एलोवेरा जो होता है वो स्किन को स्मूथ बनाता है, स्किन को ग्लॉस स्किन, जैसे कहते हैं ना स्किन शाइनी और चमकदार होती है, तो जब दाग धब्बे ख़त्म हो जाएंगे तो स्किन शाइनी और चमकदार हो जाएगी। तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीके से। बहुत ही सिंपल होम रेमेडी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। डेली आप एलोवेरा का प्लांट ले आइए घर पे, लगाइए और इस तरीके से रोज़ आप एक पत्ती निकाल कर आप अपने फेस पे लगा सकते हैं। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा पिंपल्स की प्रॉब्लम है उनके लिए ये रामबाण है। और मेकअप के बाद भी, जिनको बहुत लोगों का कहना होता है कि उन्हें मेकअप के बाद पिंपल्स आ जाते हैं, तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। मेकअप के बाद आप एलोवेरा ले लो, उसमें हल्दी ऐड करो या मत करो, डायरेक्ट भी एलोवेरा आप अपने फेस पे इस तरीके से रब कर लेंगे तो आपके पिंपल्स हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी कि एलोवेरा जो होता है इसको आपको डायरेक्टली अप्लाई नहीं करना होता, इसे दो में अच्छे से धोना है ताकि इसका जो येलो पार्ट जब आप तोड़ते हैं तो इसमें येलो येलो निकलता रहता है, वो आपको अच्छे तरीके से निकाल देना है। साथ ही साइड के जो कांटे होते हैं वो निकाल देना है। उसके बाद आपको आपके फेस पे अप्लाई करना है और आप एक ही बार में आप देखेंगे आपके फेस का ग्लो बहुत अच्छा रिजल्ट मिले, मिलेगा। तो इस्तेमाल कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेमेडी कैसी लगी। कम से कम पाँच से दस मिनट तक आपको रब करना है और उसके बाद फेस वॉश कर लेना है नॉर्मल वाटर से।
इसके इस्तेमाल के बाद आप देखेंगे आपकी स्किन काफ़ी फ्रेश और एनर्जेटिक लगती है। काफ़ी अच्छी, मैंने कुछ भी इसके बाद अप्लाई नहीं किया है और आप मेरी स्किन देख सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और एनर्जेटिक लगती है, काफ़ी फ्रेश फील होता है।